नमस्कार मित्रों। मित्रों, आज हम आपको उस देश के और उस देश की धरोहर के बारे में बताएँगे जहाँ कभी हिंदू साम्राज्य हुआ करता था, हिंदू राजा राज्य करते थे और वहाँ जितनी भी धरोहरें हैं सब में आज भी हिंदू धर्म की स्मृति चिन्ह और उनकी यादें यथावत हैं। हम बात कर रहे हैं कंबोडिया देश की, जो कि थाईलैंड से सटा हुआ देश है। दोनों की सीमाएँ आपस में मिलती हैं। अन्य पर्यटकों की भांति हम भी कंबोडिया गए थे थाईलैंड के रास्ते से, और सबसे सस्ता और कम समय का रास्ता कंबोडिया का यहीं से होता है। वैसे आप जो है जहाज के थ्रू पहले कंबोडिया की राजधानी जाएँगे और वहाँ से फिर आप वाहन पकड़ेंगे। फिर SiemReap करके एक शहर है, वहाँ आएँगे और वहीं पे अंकोर नामक जगह में, जो कभी विशाल काय जंगल हुआ करता था, स्थित है अंकोर वाट मंदिर। तो आपको कंबोडिया कवर करना पड़ेगा और फिर आप वहाँ पहुँच पाएँगे। और जबकि थाईलैंड से, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक और बैंकॉक से बस के द्वारा आप आठ घंटे में SiemReap शहर पहुँच जाएँगे। मतलब बस से आप बॉर्डर तक जाएँगे, बॉर्डर से वहाँ आप जो है ऑनलाइन वीज़ा वगैरह अपना बनवा के और वहाँ से टैक्सी ले लें या वहाँ से बस भी चलती हैं और आप वहाँ से SiemReap शहर पहुँच जाएँगे। यही सबसे आसान रास्ता है। बैंकॉक से जो बॉर्डर है पोईपोर्ट उसका नाम है, उसकी दूरी है दो सौ तिरपन किलोमीटर और बॉर्डर से अंकुर वाट की दूरी है 155 किलोमीटर और टोटल सफर मैंने आपको बताया आठ घंटे का। आप पहुँच जाते हैं तो यूनेस्को की धरोहर अंकोर वाट मंदिर।
ये जो अंकोर जगह है, इसका नाम पुराना यशोधरपुर हुआ करता था और ये बहुत सुंदर शहर राजधानी के रूप में विकसित था। वक्त गुजरता गया, इस पर बारंबार हमले हुए और ये बनता रहा, बिगड़ता रहा, टूटता रहा, फिर जुड़ता रहा और एक वक्त ऐसा आया कि इसका नाम, जाति, धर्म सब बदल गया। आज यहाँ बौद्ध धर्म का विस्तार है और जो भी इस अंकोर वट की धरोहर बची हुई है वो बौद्ध धर्म के अनुयायियों ने बचा के रखी हुई है। बाकी हिंदू धर्म के शासक और हिंदू धर्म यहाँ से लगभग लगभग लुप्त हो गया है। यहाँ के जो लोग हैं वो पुरानी विरासत के हिसाब से आज भी हमारे जो हिंदू धर्म के विष्णु, शिव, पार्वती, गणेश और अन्य देवता हैं, उनकी पूजा पाठ करते हैं। और तो और इस हिंदू धर्म की सबसे बड़ी धरोहर अंकोर वाट मंदिर का स्थान कंबोडिया ने अपने राष्ट्र ध्वज में भी दे रखा है। अब हम सीधे बात करते हैं अंकुर वट के दर्शन और उनकी सभी चीजों का वर्णन। हम सुबह प्रातः ही टुक टुक, यहाँ एक सवारी है, बड़ी प्रचलित है टुक टुक, जैसे हमारे यहाँ पे ऑटो रिक्शा होता है जिसे हम थ्री व्हीलर भी बोलते हैं, यहाँ टुक टुक का चलन है। आगे मोटरसाइकिल होती है और पीछे बग्घी टाइप होती है। इन दोनों को जोड़ के इसे टुक टुक नाम दिया गया है और ये ही पूरे शहर में घूमती है। हम उस टुक टुक को लेकर सबसे पहले पहुंचे ओंकार वट मंदिर के ऑफिस। वहां से हमने प्रति व्यक्ति तीस डॉलर टिकट लिए और फिर पहुंच गए ओंकार वट मंदिर परिसर में। ये जो ओंकार वट मंदिर परिसर है ये एक सौ तिरसठ यानी 163 हेक्टेयर या यूँ कहें कि 402 402 एकड़ में फैला हुआ मंदिर है और इसके अंदर छोटे बड़े मिलाकर एक हज़ार से ज़्यादा हिंदू मंदिर हैं। और सभी मंदिर अपने में एक अलग ही विभूति, यानी कि एक मंदिर इस देवता का है तो दूसरा मंदिर दूसरे देवता का है, तीसरा तीसरे ईष्ट का है तो चौथा अलग भगवान का है। इस तरीके से ये मंदिर विस्तार में फैला हुआ है। और जो मुख्य अंकोर वट मंदिर है, जो मुख्य अंकोर वट मंदिर है, ये वर्गाकार और इसके चहु ओर, यानी कि चारों तरफ़ 330 फीट चौड़ी खाई खुदी हुई है, जिसे हम नदी या नहर का नाम दे सकते हैं। हमेशा पानी से भरी रहती है। अब आप सोचिए, उस वक्त के राजाओं ने, यानी कि उस वक्त के शासकों ने, ये पहले ही कल्पना कर ली थी कि सुरक्षा की दृष्टि भी इसको देनी है और सुरक्षा इसकी बचाव भी करना है। और उनकी बात ये सार्थक सिद्ध हुई। इस मंदिर पे अनेकों बार, बारंबार हमले हुए। इसको कभी तोड़ा गया, लूटा गया, विकसित किया गया। जो आज आप ये देख रहे हैं मंदिर, अभी आप इसकी दूर से ली गई फ़ोटो, चित्र, उसे अवलोकन करें। अब आप इस खाई का अवलोकन करें और आपको ये दूर से किसी बड़ी नदी से कम नज़र आ रही है।
ये मैंने बताया वर्गाकार है, यानी कि वर्गाकार होने के नाते इसके चारों तरफ गेट हैं और चारों तरफ ही मंदिर के अंदर जाने के लिए नदी को, इस खाई को क्रॉस करके जाना होगा। ये जो हम क्रॉस कर रहे हैं पुल के माध्यम से, देखें चित्र को। ये अंकोर वट मंदिर जो कहते हैं, ये मुख्य मंदिर यहीं से प्रारंभ होता है। इस मंदिर की अब आप सीढ़ियां देखें, यानी कि उस वक्त के शिल्पकारों ने ये पहले ही कल्पना कर ली थी कि ये मंदिर जो है इतने धरातल के ऊपर बनाना है। आज भी ये यहाँ की सड़क और समतल भूमि से कितनी ऊंचाई पर है और मंदिर की भव्य ऊंचाई देखिए। अब हम स्नेह स्नेह मंदिर के अंदर प्रवेश कर रहे हैं। ये आप चित्र द्वारा देखें। जैसे ही हम मंदिर के गेट पर पहुंचते हैं तो हमें वहां विष्णु, शिव, पार्वती, गणेश और अन्य सबकी फोटो दिखाई दे रही हैं। शंख दिखाई दे रहे हैं, सर्प दिखाई दे रहे हैं। और जैसे ही हम मंदिर के अंदर प्रवेश करते हैं तो दीवारों पे देखिए, आपको संपूर्ण रामायण दिखाई देगी, यानी कि अयोध्या, राम, राम का जन्म, उनकी शिक्षा, उनका वनगमन, यानी कि संपूर्ण रामायण ही उखेरी है। ये इस बात को सिद्ध करता है कि यहां राजा भी हिंदू थे और यहां की प्रजा भी हिंदू थी, यानी कि हिंदू राष्ट्र था। और कालांतर में जैसे मैंने बताया, यशोधरपुर इस एरिए का नाम है। और ये मंदिर जिस शैली से बना है उसको भारतीय गुप्त कला शैली कहते हैं, उसी पर यह आधारित है।
ये हमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के लोगों ने भी बताया और हमने स्वयं भी अध्ययन किया और आप देख भी रहे हैं। यहाँ पर आपको कंबोडिया के लड़के और लड़की, यानी कि उनके पुरा ये जो है सांस्कृतिक विभाग के लोग होंगे शायद। देखिए, कोई राम बना हुआ है, कोई कृष्ण बना हुआ है, कोई राधा बना हुआ है, कोई गोपियां सखी, यानी कहने का मतलब यह है सबने मुकुट पहन के और परिधान पहन के ये यहाँ पर प्रोग्राम भी करते हैं और हमारे स्वागत में, यानी कि हमारे का मतलब पर्यटकों के स्वागत में यहाँ खड़े रहते हैं। आप चित्र को देख रहे होंगे। और अब आप दूसरी तरफ नजर करें तो देखें मंदिर की सीढ़ियां देखें, कितनी ऊंची सीढ़ियां हैं। मुझे लगता है हजार से ज्यादा सीढ़ियां हो सकती हैं टॉप गुम्बद तक पहुंचने के लिए। यहाँ पर सेंटरिंग शटरिंग का काम चल रहा है। इसका मतलब यह है पुरातत्व विभाग यहाँ पर जीर्णोद्धार का काम कर रहा है, यानी कि इसकी रिपेयरिंग वर्क चल रही है। हमें जब अंदर गए थे तो गार्ड ने चेतावनी दी थी कि आप जो है ज़्यादा अंदर तक ना जाएं या उन जगहों पर ना जाएं जहां पर आपको मंदिर में ऐसी नजर आ रहा है कि ये गिर सकता है, त्रेड़ें आ रही हैं, तो आप उस पोर्शन को दूर से ही देखें। आप मंदिर की विभिन्न एंगलों से ली गई और स्थानों से ली गई सभी फोटोओं का अवलोकन करें। अब हम मंदिर के दूसरे परिसर में पहुंच गए हैं, जिसको बोलते हैं ता प्रोम मंदिर। ये ता प्रोम मंदिर जो है ये भारत कंबोडिया सहयोग परियोजना के तहत जीर्णोद्धार के कार्य में हमारे भारत सरकार का आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और कंबोडिया का आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ कंबोडिया मिलके कार्य कर रहे हैं। आप देख रहे हैं।
हम यहाँ पर इसका अवलोकन करने के बाद अब बाहर आते हैं। गर्मी बहुत विकट है। हम अब शाम के चार पाँच बज रहे हैं, बीस डॉलर का पानी पानी पी गए, इतनी भयंकर गर्मी है। यानी इससे ये लगाया जा सकता है कि यहाँ की जो भौगोलिक परिस्थिति है हमारे भारत से मेल खाती है। यहाँ के खेत खलियान, यहाँ के बैल, गाय, भैंस, लोग, हवा, गर्मी, सब कुछ क्षण के लिए अगर हम ये भूल जाएँ कि हम कहाँ हैं तो ऐसे लगता है जैसे हम इंडिया के किसी दूर दराज के गाँव के अंदर हैं। ऐसा है कंबोडिया देश। तो गर्मी विकट है। अब हम दूसरे मंदिरों को देखते हैं। अब आज की तारीख में ये जितने भी हिंदू मंदिर हैं, इनकी चित्रकारी तो हिंदू देवताओं के ऊपर है, लेकिन अब ये सब बौद्ध मंदिर हैं और बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा संचालित हैं। भगवान बुद्ध की मूर्तियाँ लगी हुई हैं, क्योंकि मैंने बताया ना कई बार इन पर आक्रमण हुए, ये हुए, तो स्नेह स्नेह धीरे धीरे हिंदू धर्म यहाँ से लुप्त होता गया और बौद्ध धर्म पनपता गया। बौद्ध यहाँ के अब मैक्सिमम लोग बौद्ध हैं, लेकिन आज भी हिंदू धर्म की हर चीज को मानते पूजते हैं, यानी कि देवताओं को। और सबसे बड़ी मिसाल ये है कि इनकी कंबोडिया सरकार ने हमारे इस हिंदू धर्म की जो चिन्हित स्मृति चिन्ह है वो अपने राष्ट्रीय ध्वज पे भी अंकित की हुआ है। तो ये हिंदू धर्म यहाँ इस तरीके से पुनर्जीवित है, हम कह सकते हैं। अब मैं जिस बौद्ध मंदिर में बैठा हुआ हूँ बौद्ध भिक्षु के साथ पूजा अर्चना में, वो भी अवलोकन करें।
मित्रों, ये जो ये एक मंदिर ना होके हिंदू धर्म की सभ्यता का श्रृंखलाबद्ध वो प्रक्रिया है जिसे आप एक दिन में नहीं, हफ़्ते भी लग जाएँ तब भी संपूर्ण रूप से नहीं दे सकते। और हर मंदिर देवता, हर ईष्ट, हर भगवान के नाम से विख्यात, क्योंकि ये साक्षात इनकी कलाकृतियाँ वो बोल रही हैं। जहाँ भी हम जा रहे हैं, जिस मंदिर को भी देख रहे हैं, सब में कहीं शिव की मूर्ति है, प्रतिबिंब है, आकृति है, तो कहीं विष्णु की है, कहीं राम की है, कहीं कृष्ण की है। अच्छा, यहाँ पर कंबोडिया में आज भी रामलीलाएँ होती हैं। इसका मतलब ये है कि ये जिस भी धर्म और जाति के हैं, लेकिन इन्होंने अपनी संस्कृति में हिंदू धर्म की इन धरोहरों को सजो के रखा हुआ है। अभी हाल ही में हमारे अयोध्या में भी यहाँ से पात्र राम, लक्ष्मण और जो भी पात्र थे वो गए थे। तो यहाँ आज भी ये चीज़ प्रचलित है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ के जो बौद्ध हैं वो हिंदू बौद्ध हैं और कुछ परसेंटेज अभी हिंदू धर्म की यहाँ पर मानने वाले हैं और हिंदू धर्म के जो सभ्यता है वो तो यहाँ संपूर्ण रूप से है ही है। अब धीरे धीरे संध्या हो रही है तो हम भी अपनी यात्रा को यहीं समाप्त करते हैं और आप सभी यहाँ पर आपके, आप जब चित्र देख रहे होंगे तो चित्रों से ही ऐसी अनुभूति हो रही होगी कि एक बार तो यहाँ आके इसे अंकोर वाट मंदिर को देखना बनता ही है, जो कि यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों में से एक है। नमस्कार।